आप देख रहे हैं अपने केमरा मंदिर का और दिखाईए आप और उसी कड़ी में जो है यहां पे महाबीर जी का मंदिर है और गड़े जी का मंदिर है उसको भी आप दिखाईए कि संशेग में पर्चे दीजिए मेरा नाम डाक्टर बिरेंद्र गुपता है क्या मामला है यहां पे राजा पिठाउरागर द्वारा दिर्मित 1472 इस्वी में यह वहुत पुरानी मंदिर है जो आजादी के पहले से लेकिन आप जहां जाएंगे पिछले कहीदों से ज्ढू नहीं लगता हमने यो जे प्रकास्यादों से बात किया तो निश्क्री प्रुवग भेजते हैं सफाई हो रहा है लेकर नहीं भेजते हैं एक कहीं ने कहीं मैं उन लोगों से पूछना चाहता हूं कि लोग प्रभाव में अपने द्वार को दो से तीन बार जहाड़ू लगवा दे रहा हैं कई मस्जिदों में लग रहा है कई मदर्सों में लग रहा है कहीं बाग उनकी बाग जो है चार चार पाचवां आठाट सफाई करम चारी लगे हुए हैं लेकिन एक आस्था का प्रतिक से लोग आते हैं आस्था का प्रतिक है लेकिन एक कहीं न कहीं राजनितिक सिकार यहां का जैप्रकास यादो ईयो और हिलाल अमद अंसारी जो कि यहां साब सफाई के नाम पे बिल्कुल नगड़ है आप देखिए तना दूर देखते जाएंगे यहां अपने हालू लगा र साब सफाई ना करवा यह गलत संदेज दे रहां और यहां का अधिसासी अधिकारी यह जो प्रकास यादो है वो कहीं न कहीं इसमंदिर को साब सफाई करवा ने के उसमें लिप्थ है आप देखेंगे 11 बजे के बाद मंदिर से बाहर आप निकलिएमार तो औरते मघिला-ए बजार से जब अपना वो करने के लिए पूझा पाट करने करिये तो 10 वजे के बाद ये नाली का पानी निकाल के रोड पर रख देते हैं मैं ऐसे लोगों पर मैं अभी पत्रक के माध्यमत मुख्य मंत्री जी को और नगर विकास मंत्री जी से लेकर मैं जिला अधिकारी को ग्यापन दूँगा कि ऐसे लोगों के उपर कठोर से कठोर कारवाई हो जो आस्था के नाम पर जिसे नगरवासी काफी आक्रोस है इतने आक्रोस में है कि अगर अगर ये नहीं होता है तो फिर आगे की कारवाई उनके उपर बाबा भोले नात के आसिरवाद से हम लोग आगे की कारवाई सोचे के